नमस्कार आपके साथ मैं हूँ सबीन आतामंग देश्मुक आप देख रहे हैं देश के नंबर वन हिंदी न्यूस चानल का नंबर वन शो कच्चा चिठा कच्च चिठा की शुरुआत एक ऐसी खुफिया रिपोर्ट से जिसने इसरेल तो इसरेल अमारिका के भी होश फाक्ता कर दिये हैं रिपोर्ट भी किसी और ने नहीं अमारिका की एक बहुत ही बड़ी एजन्सी ने दी रिपोर्ट ये है कि हमास ने गाजा के मलवे में मौत की भटी जला रखी है एक ऐसी भटी जहां इसरेल के जितने भी सैनिक जाएंगे जान से हाथ दो बैटेंगे ये यकीनन यहां पर तैमाना जा रहा है हमास के आखिरिये किस किलर जोन की बात हम यहां पर कर रहे हैं आखिर वो किलर जोन है क्या इसे जान लेना बहुत जरूरी है क्योंकि ये किलर जोन बहुत ही जान लेवा है घाजा में घुसे इसरैल के कमांडो किस के निशाने पर हैं इनके एक एक मूवमेंट पर उनकी नज़र है ये जहां भी जाते हैं उनके टार्गेट पर रहते हैं ये यहां जो कुछ करते हैं उनकी मर्जी से करते हैं दिन के 24 घंटे, घंटे के साथ मिनट और मिनट के साथ सेकेंट ये उनके निशाने पर हैं ऐसा सेफ ग्राउंड ओपरेशन में शामिल सेना के साथ ही नहीं है इनके टैंग भी टार्गेट पर हैं गाजा में घुसे एक एक टैंग के हलचल उनके इशारे पर हो रही है ये इसरेल के दोस्त नहीं, उनके जान ये दुश्मन है अब सवाल है कि अगर ये दुश्मन है तो गोली क्यों नहीं चला रहे हैं? इनको मौत के घाज क्यों नहीं उधार रहे? आखिर इनको अपने इलाके में और अंदर तक क्यों आने दे रहे हैं? जवाब है, हमास ने घाजा में मौत का जाल बिचा रखा है ये जाल हवाई हमले में बरबाद हुई, इमारतों के मलबे में बनाया क्या है? दावा है कि इस मलबे में हमास ने इसरेल के सैनिकों के लिए किल्ट जोन बना रखा है किल्ड जोन भी ऐसा पहले कभी नहीं देखा जैसा एक ऐसा किल्ड जोन जहां जो आएगा मारा जाएगा दावा है कि इस जाल की तरफ बढ़ते इसरेलिस सैनिकों के एक एक कदम मौत के और करीब ला रहे हैं क्योंकि इस किल्ड जोन में हमास ने सैक्पनो स्नाइपर चिपा रखे हैं चौक गयाना ये सुनकर ये खुफिया रिपोर्ट ही चौक आने वाली है दावा है कि घाजा में ग्राउंड ओपरेशन करने उसी सेना के ये एक एक कदम मौत की तरफ बढ़ रहे हैं हमास की एक खुफिया वार प्लैन लीग होई है इस प्लैन में इसरेल के सैनिकों को मौत के जाल में फसाने वाली उनकी खौफना रणनीती का पता चलता है इस रणनीती में सिर्फ इसरेल के सैनिकों के लिए ही मौत का जाल नहीं बिचाया किया है इस्रेल के टैंकों को दबा करने का खुफिया इंदजाम किया गया है खुफिया रिपोर्ट की माने तो हमास के हमाई हमले के मलबे के नीचे विसफोटक छुपा रखा है जिसका इस्तिमार हमास इस्रेल की टैंकों को उड़ाने के लिए कर सकता है जब भी टैंक मलबे के गरीब से घुज़रेंगे, मलबे में जमा बारूत में विस्पोट होगा और आसपास मौजूद सैनिक से लेकर टैंक तर सब कुछ जल कर खाक हो जाएगा सवाल है, क्या ये सच में होने वाला है? अगर होने वाला है, तो कब होने वाला है? अमेरिकन एंटरप्राइज इंस्ट्यूट के विश्टलेश कोंकी माने, तो इस्रैल के हवाई हमले ही उनकी जान के दुश्मन बनने वाले हैं इस्रैल घाजा में जहां जहां भी बम गिरा रहा है, वहां हमास मौत का कुवाँ खुद रहा है इस्रैल जिस भी इमारत को तबाह कर रहा है, उसे हमास किल्जून में बदलता जा रहा है एक ऐसा किल्जून जहां कदम रखते ही इस्रैली सैनिकों को कोई भी नहीं बचा पाएगा American Enterprise Institute के रिपोर्ट बताती है कि IDF के सैनिकों पर हमला करने से पहले हमास छुपने के लिए बहुमिकत सुरंगों के साथ साथ मलबे के धेर का इस्तिमाल कर सकता है American Enterprise Institute के विशेशग्यों ने चेतावनी दी है कि जमीन पर मौझूद इस्रैली सैनिकों को हमास अपने किल्जून में खींच रहा है American Enterprise Institute के रिपोर्ट बताती है कि IDF के सैनिकों पर हमला करने से पहले हमास छुपने के लिए बहुमिकत सुरंगों के साथ साथ मलबे के धेर का इस्तिमाल कर सकता है American Enterprise Institute के विशेशग्यों ने चेतावनी दी है कि जमीन पर मौझूद इस्रैली सैनिकों को हमास अपने किल्जून में खींच रहा है American Enterprise Institute के विश्टलिश को ने दावा किया है कि गाजा में बिखरा पड़ा इमारतों का मलबा हमास के स्नाइपरों के लिए एक अभीद गवर देने वाला है जिसका इस्तिमाल कर हमास के स्नाइपर इस्रैल के सैनिकों के लिए काल बन सकते हैं American Enterprise Institute के रिपोर्ट की माने तो घाजा में बिखरा मलबा इस्रैल की ग्राउंड ओपरेशन वाले मिशन को कमजूर कर सकता है क्योंकि हमास के स्नाइपरों के मलबे में छेपे होने के चलते इस्रैली सैनिकों के लिए जमीन पर नविगेट करना मुश्किल हो जाएगा और के हमास के लिए फाइदे मंद साबित होगा क्योंकि हमास ने गाजा में एक नहीं सैक्रों किल्ड जोन बना रखे हैं जिसके चलत इस सैचलाइट तस्वीर में दिख जाती है सीमा पर मौझूद बीवार को बार कर इस्रैल की सेना जैसे जैसे घाजा में अंदर दाकिल हो रही है वो हमास के बनाए किल्ड जोन के और खरीब पहुंचती जा रही है सैटलाइट दस्वीर में तीले रंग के जो तीर के निशान बने हैं वो इस्रैल के सैनिकों के घाजा में दाकिल होने वाले रास्ते हैं लेकिन American Enterprise Institute के रिपोर्ट की माने तो ये रास्ते इस्रैल के सैनिकों को हमास के किल्ड जोन की तरफ ली जा रहे हैं केल जोन नमबर एक, केल जोन नमबर दो, केल जोन नमबर ती, केल जोन नमबर चार, केल जोन नमबर पांच, केल जोन नमबर शे, केल जोन नमबर साथ, केल जोन नमबर आट, केल जोन नमबर नो, केल जोन नमबर दस, केल जोन नमबर ग्यारा, केल जोन नमबर पारा, केल जोन नमबर चौदा, किल्ड जोन नमबर पंगर इस्राइल ने दावा किया है कि पिछले 24 खंटे में इस्राइल ने हमास के 450 ठेकानों पर लड़ा को विमानों से हमला किया है ऐसे में अगर अमेरिकन एंटरप्राइस इंस्ट्यूट के रिपोर्ट की माने तो इस्राइल ने पिछले 24 खंटे में हमास को 450 गिल्ड जोन बनाने का मौका दे दिया है गाजा के नक्षे में आप देखेंगे उत्तरी इलाखा जहां इस वक्त इस्राइल की सेना मौचूद है उसने उत्तरी छोर से आगे बढ़ते हुए कई किलोमीटर दक्षन तक आपरेशन चलाया हुआ है वहीं इस्राइल की सेना ने दूसरा मौचा उत्तरी छोर से 10 किलोमीटर नीचे खोला और यहां से उसकी सेना गाजा को चीरते हुए भूमत साकर तक महुच गए यानि अब उत्तरी गाजा दक्षन गाजा से पूरी तरह से कट चुका है बीच में इस्राइल के फोर्स है और आप सबसे ज़ादा आबादी पाला उत्तरी गाजा पूरी तरह से घिर चुका है यहीं पर गाजा के बड़े अस्पताल हैं जैसे अलशिफा अस्पताल, अलकुद्स अस्पताल और एक इंडोनेशियाई हॉस्पिटल भी है यह वो जगह है जहां पर हजारों लोगों ने आस्पताल लिया हुआ है यानि अमेरिकन इंटरप्राइज इंस्ट्यूट के विशलेश्कों के मुदाबे घाजा की धर्थी पर बेखरे मलवे में हमास की सेना जमी होई है इस मलवे वाले इलाके में अगर इसरेल की सेना घुसी तो उसका सामना हमास के सनाइपरों से होगा इसरेल की सेना अपने मरकावा टैंक के साथ घाजा में दाखिल हो रही है इसरेल का मरकावा दुनिया के सबसे सीक्रिट टैंक के रूप में बहचाना जाता है जिस टैंक के खिलाफ अच्छूप माने जाने वाली मिसाइल भी नाकाम हो जाती है लेकिन गाजा का दावा है कि वो इन टैंकों को भी फोड़ सकता है हमास के इस तैयारी को देखिए ये तैयारी गाजा में स्कीर्ट वाइट के लिए हो रही है इसरैल के कौश जब घाजा के बीचों बीच पहुँचने की कोशिश करेगी तो उसके सामने इस तरह का चैलेंज होगा घाजा में हमास के लड़ा के मुकाबला करने को तैयार में लेंगे हमास के स्नाइपरों का सबसे बड़ा मददगार हमास के हथियार बनने वाले है उसका गुरिल्ला युद्ध कोशल रहने वाला है इसरैल की सेना के लिए सबसे ख़तरनाफ फ्रंट घाजा के संथरे गलियां बनने वाली है क्योंकि वो लड़ाई गाजा के महलों में होगी गाजा के चौक पर होगी कमरों से गोलियां दाकी जाएंगी सड़कों पर बत्तरबंग गाड़ियां मोचा समान लेगी एंटी टैंक में साइलों से बारूत बरसाएंगी हैवी मशीन का दना दन शलेगी सबसे असरदार हथियार हमास के पास एंटी टैंक मिसाइल है ये मिसाइले मरकावा पर मौत बन कर बरसेंगी और मरकावा धुआ धुआ हो जाएगा अगर ये हमला गुरिल्ला वार के तोर पर हुआ तो होज़ा में भी यूरियां के मारियोपुल इमारतों में सनाइपर चुपे हैं घाजा के इमारतों के मल्वे में मौचू ये सनाइपर इसरेयल के सैनिकों के लिए यमराज साबित हो सकते हैं घाजा की जो सबसे नई तस्वीरیں सामने आ रही है उससे साफ जाहिर है कि घासा का ज्यादा तर हिस्सा खंडहर में तबदील हो चुका है लेकिन खौफिया रेपोर्ट की माने तो इसी खंडहर में इसरैल की सेना को खंड खंड करने का खतरना प्लैन तज्यार है हमास के किलर गाजा में चप्पे चप्पे पर फैल गए और अब हिस्बुल्ला को लेकर जो रिपोर्ट सामने आई है उसे नेतन याहू को बेहत परिशान कर दिया उतर कोरिया और हिस्बुल्ला के बीच पक्की दोस्ती देखकर नेतन याहू के साथ बाइडन को भी लग रहा है कि इस युध में परमाणू बॉम की एंट्री हो सकती है हिस्बुल्ला का सबसे नया वीडियो लेपनन इसरेल बॉडर पर एक पोस्ट के पास सफेद रंग का ट्रक जा रहा है तब ही होता है एंटी टैंक मिसाइल से हमला इस हमले में ट्रक पूरी तरह जलने लगता है उसमें क्या था ये कोई बताने को तयार नहीं लेकिन बाद में इसरेल की पोस्ट पर अच्छानक हरकत बढ़ जाती है कुछ लोग भागते हुए नजर आते हैं हिस्बुल्ला के इस बिन पॉइंट अटैक ने इसरेल में बहुत बेचैनी पैदा कर दी है क्या हिस्बुल्ला उत्तरी इसरेल पर चड़ाई करने बाला है क्या हिस्बुल्ला सिर्फ इस बात का इंतजार कर रहा है कि गाजा में जैसे हिस्बुल्ला के हमले का सही वक्त क्या हो सकता है इसे लेकर नेतन याखू से लेकर बाइटन दोनों पसोपेश में है हेजबॉल्ला ने लेपनन इसरेल बॉर्डर पर कई हमले करके साबिद कर दिया है कि इसरेल के उतरी सीमा अब सुरक्षत नहीं बची है अगर घाजा पर ग्राउंड ओपरेशन शुरू होने के बाद हमास हो थी और हेजबॉल्ला ने एक साथ इसरेल पर हमले गया तो इनको एक साथ रोपना इसरेल के लिए बहुत बड़ा चैलेंज बन जाएगा और तब अमेरिका की मदद के बेना हालात ऐसे बन सकते हैं कि ये तीनों फोर्स इसरेल की सेना को रौंद कर आगे बढ़ जाएगा खाजा में हमास के लड़ाखों की तादाथ 40 से 50 हजार के करीब है उत्तर की तरफ लबनन में मिलीशिया हिस्बॉल्ला की तादा एक लाग से जादा है इनके सामने इसरेल में आक्टिव और रिजर्व पूर्स मिलाकर 6 लाग से जादा सैनिक है ये आंकड़े बताते हैं कि इसरेल के पास 4 गुना दाखत है इस वीच बड़ि रिपोर्ट ये है के इराग के मिलीशिया इस बीच बड़ी रिपोर्ट ये है कि एराग के मिलीशिया हश्ट अल-शाबी ने अमेरिका के सैन्ने अड़ों पर ड्रून के बाद मिसाइल से हमले शुरू कर दिये है इन हमलों में सबसे खतरनाफ मिसाइल का नाम है अल-अक्षा-1 अल-अक्षा-1 इराग की फते 1-1-0 का ही एक नया वर्जन बताया जा रहा है या कहें कि इरान ने ये मिसाइल इराकी हेजबॉल्ला हश्ट अल-शाबी को सप्लाई की और उसने इसका नाम बदल कर अल-अक्षा-1 कर दिया ये ऐसी मिसाइल है जो हेजबॉल्ला के पास पहले से है ये एक टैक्टिकल मिसाइल है जो छोटा परमाणो बम भी दाग सकती है इसलिए इस पैलिस्टिक मिसाइल को लेकर अब सबसे बड़ा सवाल पूछा जा रहा है कि क्या हेजबॉल्ला के पास टैक्टिकल हमले के लिए परमाणो बम भी हो सकता है ऐसा परमाणो बम जिससे कम दाइरे में बड़ी तबाही मचाई जा सके क्या हेजबॉल्ला के चीफ हसन नसरला ने ये परमाणो सीक्रेट अभी तक छुपाकर रखा हुआ है 2006 में अमेरिकी कॉंग्रेस को दी गई एक रिपोर्ट में कहा गया था कि लेबनन के मिलीशिया हेजबॉल्ला के उत्तर कोरिया से गहरे संबंद है उत्तर कोरिया हेजबॉल्ला को हथियार भी देता रहा है इसमें रॉकेट और मिसाइल से लेकर बम और गोले भी है उत्तर कोरिया के लीटर किम जोन उनको हेजबॉल्ला का बहुत बड़ा फैन कहा जाता है उत्तर कोरिया ने फिलिस्तीन का भी हमेशा समर्थन किया है और अब दक्षिन कोरिया से ऐसे रिपोर्ट आ रही है कि जो रॉकेट हमास और हिजबुल्ला इस्तिमाल कर रहे हैं उन पर में दिन उत्तर कोरिया वाली छाप लगी हुई है इनका लॉंचिंग सिस्टम 2014 में ही उत सवाल है हिजबुल्ला और किम यूंग उनका याराना डेंजर मार के उपर जा चुका है और क्या इसमें कोई परवाणों सीक्रेट भी छुपा हुआ है फिलहार इस्रैल पर एंटी टैंक हम्दों ने हिजबुल्ला के इरादों को खतरनाक रूप दे दिया है इस्रैल हिजबुल्ला के हथ्यारों को लेकर डरा हुआ है क्योंकि उसने अब तक जो एक्षन दिखाया है उसमें इस्रैल की कई बड़ी पोस्ट के चीथने पोड़ चुके है हिजबुल्ला ने तीन तरह की एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल इस्तिमाल की ये है कॉर्नेट इसकी रेंज पांच किलोमीटर तक है ये रूस की मिसाइल है लेकिन अब इरान इसका दीसी वर्जन देहलाविया तयार कर चुका है और ऐसी बहुत से मिसाइल अब हिजबुल्ला के पास है दूसरी है बीजियम सेवेंटी वन टो एंटी टैंक गाइड़ेट मिसाइल रेंज है साड़े दीन किलोमीटर ये अमेरिका में बनी मिसाइल है लेकिन अब इसके नकल इरान तयार कर रहा है और उसने हिजबुल्ला को सप्लाई की है पीसी है 85 कॉंकोर्स रेंज चार किलोमीटर ये भी रूस ने बनाई है और अब इरान में ये तोसान नाम से तयार की जाती है इस्राइल ने सीरिया से खत्रे को देखते हुए गुलान पहाडियों में भी टैंक पहुँचा दिया है ये हिस्सा पहले सीरिया का हिस्सा था लेकिन 1967 के युद में सीरिया से इस्राइल ने इस हिस्से को अपने कबजे में ले लिया लेपनान, सीरिया और इस्रैल के ट्राइव जंक्शन वाले इलाके में हेजबुल्ला का पूरा कंट्रोल है इस गाल पर वार करनी के लिए उसको जो मिसाइल मिली है वो उसे एरान से सप्लाइब की जाती रही है और ऐसी मिसाइलों का हिजबुल्ला के पास बहुत बड़ा जखीरा है तीनों मिसाइल बहुत एखातर है लेकिन आप एक बड़ी मिसाइल का नाव सामने रहा है वो है फत्राइब 1-1-0 इस मिसाइल से नेतन्याहू कूर डर लग रहा है तो उसकी बहुत बड़ी बज़ा है इरांकी के मिसाइल 300 किलो मीटर तक हमला कर सकती है और ये अपने टार्गेट के 3 मीटर के धायरे में गिरती है एक बेलेस्टिक मिसाइल का इतना सर्टी खोना बहुत बड़ी बात है और यही बात इसराइल को परिशान कर रही है फाते 1-1-0 की दो और खास बाते हैं जिसकी वज़े से इसे रोकने में इसराइल को बहुत मुश्किल आ सकती है ये सॉलिड फ्यूल वाली मिसाइल है ये कम बड़ में लॉंच के लिए तैयार की जा सकती है और ये रोध मुबाइल दै यानि इसे कहीं से भी लॉंच किया जा सकता है और फिर अपना ठिकाना बदलना बहुत आसान है मै यजरी अला जबहतिना मुहिम जिद्दन वमुअस्थिर जिद्दन इस रेंग के लिए इस से भी बड़ा खौप क्या है वो बहुत ध्यान से समझेगा बाइडन से लेकर मेतनियाखों को भी पता है कि फटह 1-1-0 मिसाइल को रोखना बहुत मश्किल है क्योंकि अमेरिका भी इस मिसाइल को रोखने में पूरी दरब फेड रहा थी अमेरिका को हमले की जानकारी तो मिल गई थी इसलिए उसके सेने आस पास अंडरग्राउंट हो गए थे तब इरान ने फटह मिसाइल का ही एक पुराना वर्जन इस्तिमाल किया था और अमेरिका भी इस मिसाइल को रोखने में नाकाम रहे थी इरान में ऐसी पर इत्रीस मिसाइल इडागी थी ये जहां गिर वहां ऐसे ऐसे गड़े बने और सौस से जादा अमेरिकी सैनिकों को धमाकों से गहरा सदमा पहुचा था देखा जाये तो इस वक्त पूरे पश्चिम एशिया में युद की चिंगारी पहुच चुकी है इसराइल से लेकर गाजा तक गाजा से निकली आग लेबनान तक पहुच चुकी है चिंगारी सीरिया और इरान में भी नजर आ रही है और अब उत्तर कुरिया से मिले हथियार बड़ा खत्रा बंते दिखाई दे रहे हैं यही वज़ा है कि अमेरिका की विदेश मंत्री एंटनी ब्लेंकन इराग का भी दौरा कर चुके हैं जब ब्लिंकन इराग पहुचे तो वो बॉलेट प्रूफ जैकेट पहने हुए थे इराग में ऐसा खत्रा बताता है कि अमेरिका इस वक्त वहां के मिलीशिया हश्ट अलशावी से भी खबराया हुआ है क्योंकि इराग समर्थित इस गुट ने अब इराग और सीरिया दूनों जड़ अमेरिका के अद्रों पर हमले शुरू कर दिये हैं जब हिजबुल्ला और हमास का डबल खत्रा खड़ा हो गया है तो बाइडन ने एक बहुती खतरनाक बम इसरेल भेजने का तैसला कर लिया इस बाम को दुनिया बाला कोट वाले बाम के नाम से भी जानती है अब इसे गाजा का नया बवंडर भी कहा जा रहा है क्यों जरूर देखे कच्चा चिठा के जरीए हमास का सफाया करने के लिए इसरेल अब वही बम इस्तिमाल करेगा जो भारत ने पाकिस्तान के खलाब बाला कोट में किया था ये ऐसा बम है जिसे जहां ओडर मिलता है तो बस वहीं गिरता है ये दुश्मन को चुन चुन कर मारता है और अब इसरेल इसी बम से हमास को खत्म करना चाहता है स्पाइस बम एक तरह की किट होती है जो बम को एक गलाइट करने में मदद करती है और फिर सेटलाइट की मदद से ये उसी ठिकाने पर गिरता है जहां इसे टार्गेट मिलता है ये इसरेल की बनाई गई टेकनलोजी है जिसका उत्पादर अब अमेरिका में हो रहा है यही वज़ा है कि अमेरिका ने अब डाई हजार करोड रोपे का हथियार पैकेज इसरेल को डिलेवर करने का फैसला किया है स्पाइस टेकनलोजी से बम को रफदार मिलती है बम को रेंज मिलती है बम की तबाही सटी जगह पर होती है इस बम को साट से सत्तर किलो मीटर दूर से लॉंच किया जाता है यह पाइस ताग्मीट के चार वेरियंट है पहला स्पाइस 1000, दूसरा स्पाइस 2000 यही बम भारत में इसरेल से खरीदा था तीसरा स्पाइस 250 शौधा और सबसे नाय वेरियंट है SPICE 250ER यानि Extended Range यानि ज्यादा रेंच गाजा पर बंबारी के लिए इस्राइल को अमेरिका से जो पैकेज मिल रहा है उसके कई माएने हैं एक ये भी बात है कि क्या इस्राइल के बंब कम पढ़ने लगे हैं क्या 55,000 टन से गाजा को समतल करने के बाद इस्राइल के बंब का घोदाम खानी हो चुका है इस वक्त गाजा पर बंबारी जारी रखने के लिए अमेरिका इस्राइल की लाइफ लाइफ लाइन बन कर आया है उसके दो समुत्री बेडे इस्राइल के आसपास ही तैनात हैं ताकि युद्ध का दारा अगर पढ़ता है तो इस्राइल को कवर फायर दिया जा सके ये दोनों समुत्री बेडे परमाणू बंब से लैसें इसलिए डर ये भी सता रहा है कि अगर हमास का खात्मा नहीं हुआ और इस्राइल के दुश्मनों ने उस पर चौधर फाहमला किया तो क्या परमाणू बंब एक्टिव हो सकता है इस्राइल के दोस्त अमेरिका ने समंदर में अपनी घातव परमाणू पंदुपी ओहायो भी तैनात करती है जिसके टार्गेट बर साफ दौर पर इरान है मतलब हमास और इरान के खिलाफ अमेरिका ने अपना परमाणू प्लैन एक्टिवेट कर दिया है परमाणू हमले की आशंका इसलिए भी जदाई गए क्योंकि इसर्याल के मंत्री घाज़ा पर एटम बंब गिराने की हुंकार भर चुके है अब रूस ने भी परमाणू बंब के नुमाईश करके अपनी नियत साफ कर दी है जिसके बाद अमेरिका घबराया हुआ है बाइडन ने अपने नय परमाणू बंब पर नाम करना शुरो कर दिया है अमेरिका ने नया परमाणू बंब बनाने का ऐलान किया है अमेरिका का ये नया नियोपलियर ग्रेविटी बंब होगा अमेरिका के नय परमाणू बंब का नाम B61-13 होगा नागा साकी पर गिराए बंब से शौदा गोना बड़ा होगा ये बंब अमेरिकी रक्षा विभाग ने ऐलान किया है कि वो B61 परमाणो ग्रेविटी बंब के मॉडन वर्जन B61-13 पर काम शुरू करने जा रहा है अमेरिका का ये नया परमाणो बंब कितना ताकतवर होगा सवाल है कि क्या अमेरिका रूस के जार बंब से भी बड़ा और अधिक शक्तिशाली परमाणो बंब बना सकता है क्योंकि विदेशी मीडिया की माने तो पतेन ने जार पम की गे प्रदर्शनी अमेरिका को चड़ाने के लिए ही रखी है